हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का BA STUDY में। ये चैनल आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे दोस्त। हम लगातार आपके लिए बैक टू बैक क्लासेस लेकर के आ रहे हैं। आप फर्स्ट सेमेस्टर में है, सेकंड में है, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ, सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, पूरी पूरी आपका syllabus, सारा कुछ हमारे चैनल पे कवर किया जाता है। तो अगर आप पहली बार इस चैनल पे आए तो एक बार विजिट करके जरूर देखिए। ऑलरेडी ढाई हज़ार से भी ज़्यादा वीडियोज़ आपके लिए अपलोड की जा चुकी हैं। ओके, तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं BA 6th semester के बारे में, सिक्स सेमेस्टर की को करिकुलम सब्जेक्ट, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं communication skills and personality development से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस की ये सीरीज है, मतलब एक तरीके से ये क्वेश्चन पेपर ही है जो आपसे इस ईयर एग्जाम में पूछा गया है एंड बहुत सारे लोगों के जिनके एग्जाम्स होने वाले हैं उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। ओके, तो देखिए, देखते हैं कि पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है ये कि वो व्यक्ति जो इमारतों और सड़कों के लिए रेलवे लाइन बिछाने के लिए पत्थर खोदता है उसे क्या कहते हैं। आपके ऑप्शन हैं, ऑप्शन नंबर फर्स्ट है आपका खदान कर्मी, सेकंड है सैन खनिक, थर्ड है रेल इंडियनों की एक जाति, या बी और सी दोनों। तो इन चारों में आपकी जो राइट आंसर हो जाएगा ना वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए खदान कर्मी। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है आपसे सेकंड नंबर का क्वेश्चन, ये कह रहा है आपसे व्यक्तित्व तो क्या है। आपके ऑप्शन से केवल शारीरिक रंग रूप एवं बनावट, जिस तरह से एक व्यक्ति कपड़े पहनता है, या लक्षण व्यवहार विशेषताओं का एक संयोजन जो किसी व्यक्ति को परिभाषित करता है, या सोशल मीडिया पर उसकी प्रेजेंस, उसकी उपस्थिति। तो इन चारों में से आपका राइट आंसर हो जाएगा सेकंड नंबर क्वेश्चन के लिए आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा सेकंड नंबर क्वेश्चन के लिए। अब बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपके सामने थर्ड नंबर का क्वेश्चन कि व्यक्तिगत संवारने से क्या तात्पर्य है। व्यक्तिगत रुचियों और शौक को नवीनतम फैशन रुझानों के अनुसार कपड़े बनाना, या फिर प्रदर्शित रूप रंग संबंधित स्वच्छता और साज सज्जा की आदतें, ओके, सामाजिक कौशल। तो इन तीनों में आपका जो राइट आंसर हो जाएगा, मतलब इन चारों में थर्ड नंबर क्वेश्चन के लिए वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी सामाजिक कौशल। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास फोर्थ नंबर का क्वेश्चन। फोर्थ नंबर का क्वेश्चन कह रहा है आपसे कि निम्नलिखित में से कौन सा अच्छे व्यक्तित्व के सौंदर्य का उदाहरण है। आपके ऑप्शंस हैं सिल्वरदार एवं गंदे कपड़े पहनना, सिल्वरदार और गंदे कपड़े, या बिखरे हुए बाल और बिखरे नाखून बनाना, या अच्छी स्वच्छता आदतें अपनाना, साफ और अच्छी तरह से फिट कपड़े पहनना, साफ सुथरा दिखना, या दंत चिकित्सा देखभाल और मौखिक स्वच्छता की उपेक्षा करना। तो इन चारों में राइट आंसर जो हो जाएगा फोर्थ नंबर क्वेश्चन के लिए वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन। फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन कह रहा है आपसे कि व्यक्तिगत सौंदर्य में शारीरिक भाषा की क्या भूमिका निभाती है। आपके ऑप्शंस हैं इसका व्यक्तिगत सौंदर्य पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, यह आत्मविश्वास और खुलेपन को व्यक्तिगत करके अच्छी सुंदरता का एक पूरक हो सकता है, ये संवारने के प्रयास का ध्यान ध्यान भटकाता है, या ये गलतफहमी को बढ़ावा देता है। तो इन चारों में आपका जो राइट आंसर हो जाएगा फिफ्थ नंबर क्वेश्चन के लिए वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी।
ओके, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास सिक्स नंबर क्वेश्चन के लिए। सिक्स नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि साक्षात्कार की तैयारी का उद्देश्य क्या है। आपके ऑप्शन हैं, ऑप्शन नंबर फर्स्ट है लिखित उत्तरों को याद करना, कंपनी और स्थिति को समझना और प्रासंगिक प्रतिक्रियाएँ तैयार करना, असंबंधित कौशल दिखाना या देर से पहुंचना और अमिट छाप छोड़ना। तो इन चारों में आपका राइट आंसर हो जाएगा सिक्स नंबर क्वेश्चन के लिए आपका ऑप्शन नंबर बी, कंपनी और स्थिति को समझना और प्रासंगिक प्रतिक्रियाएँ तैयार करना। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सेवंथ नंबर का क्वेश्चन। क्या कह, कह रहा है? ये कह रहा है कि आप सामान्य साक्षात्कार प्रश्नों की तैयारी कैसे कर सकते हैं। आपके ऑप्शन हैं उत्तरों का अभ्यास करने से बच करके, या स्क्रिप्टेड प्रतिक्रियाओं का पूर्वाभ्या-, पूर्वाभ्यास करके, या अपनी ताकत, कमजोरियां और अनुभवों और उपलब्धियों को समझ करके, या कंपनी पर शोध करके। तो इन चारों में से सेवंथ नंबर क्वेश्चन के लिए आपका राइट आंसर हो जाएगा अपनी ताकत, अपनी कमजोरियां, अपनी अनुभव और अपनी उपलब्धियों को समझ करके। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका एट्थ नंबर का क्वेश्चन। ये कह रहा है आपसे कि समूह चर्चा के दौरान आपको क्या करने से बचना चाहिए। आपके ऑप्शन है दृढ़ और सम्मानजनक होना, या फिर आपका रचनात्मक प्रतिक्रिया दिए बिना दूसरों के विचारों की आलोचना करना, या सहयोग और प्रोत्साहन देना, या हर राय में सहमत होना। तो इन चारों में से एट्थ नंबर क्वेश्चन के लिए आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, रचनात्मक प्रतिक्रिया दिए बिना किसी दूसरे के विचारों की आलोचना करना, इससे हमें बचना चाहिए। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका नाइन्थ नंबर का क्वेश्चन कि बॉडी लैंग्वेज क्या है। केवल मौखिक संप्रेषण या इशारों, नजरों, भाव और मुद्रा के माध्यम से गैर मौखिक संचार, या लिखित प्र-, संप्रेषण या संप्रेषण के दौरान मौन। तो इन चारों में से आपका राइट आंसर हो जाएगा नाइन्थ नंबर क्वेश्चन के लिए आपका ऑप्शन नंबर बी, इशारों, चेहरों के भाव और मुद्रा के माध्यम से जो हम गैर मौखिक संचार करते हैं उसी को हम बॉडी लैंग्वेज कहते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास टेंथ नंबर का क्वेश्चन। ये कह रहा है आपसे कि मुस्कुराने से बातचीत पर सकारात्मक प्रभाव कैसे पड़ सकता है। आपके ऑप्शन से इसका बातचीत पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, यह एक मैत्रीपूर्ण और स्वागत योग्य माहौल बना देता है। तीसरा ऑप्शन है कि यह शत्रुता को बढ़ावा देता है, या चौथा है कि यह दुख व्यक्त करता है। तो इन चारों में आपका जो राइट आंसर हो जाएगा टेंथ नंबर क्वेश्चन के लिए वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी कि ये एक फ्रेंडली माहौल और एक वेलकमिंग माहौल क्रिएट करता है। अगला क्वेश्चन है आपके पास ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर 11 का। तो ये कह रहा है आपसे कि किसी से जो है सीधे नज़र मिला करके संप्रेषण करने का क्या अर्थ होता है। मतलब कि किस, आ, जहाँ पर, आ, जब आप किसी से कम्युनिकेट करते हो, संचार है, उसमें सीधे तौर पर नज़र मिला करके संप्रेषण को क्या कहते हैं? वैराग्य कहते हैं, शर्मीलापन कहते हैं, या फिर धोखा कहते हैं, या आत्मविश्वास, ईमानदारी और सावधानी कहते हैं। तो इन चारों में राइट आंसर हो जाएगा इलेवंथ नंबर क्वेश्चन के लिए आपका ऑप्शन नंबर डी, आत्मविश्वास, ईमानदारी और सावधानी। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है ट्वेल्व नंबर का क्वेश्चन। ये कह रहा है आपसे कि संचार प्रक्रिया का उद्देश्य क्या है। आपके ऑप्शन हैं व्यक्तियों या समूहों के बीच जानकारी और विचारों का संप्रेषित करना, या संदेशों को भ्रमित करना, फीडबैक को नजरअंदाज करना, या फिर समझ को सीमित करना। तो इन चारों में ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन के लिए आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, व्यक्तिगत समूहों, अ, के बीच जानकारी और विचारों को संप्रेषित करना। थर्टीन नंबर का क्वेश्चन कह रहा है आपसे, क्या कह रहा है थर्टीन नंबर का क्वेश्चन, ये देखिए आपके सामने ये रहा। अ, ये कह रहा है कि वन सेकेंड, निम्नलिखित में से कौन सा गैर मौखिक संचार का उदाहरण है? फोन पे बात करना, हाथों के इशारों का उपयोग करना, ईमेल भेजना या फिर पत्र लिखना। तो इन चारों में आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ना, तो राइट आंसर हो जाएगा आपका हाथों के इशारों का प्रयोग करना। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका इसमें, तो अगला क्वेश्चन क्या है, 14 नंबर का। 14 नंबर का क्वेश्चन कह रहा है संचार में अस्पष्टता का क्या महत्व है। आपके ऑप्शन हैं ये गलतफहमी को बढ़ावा देता है, ये समझ को सीमित करता है, ये समझ को बढ़ाता है और भ्रम को कम करता है, या अस्पष्टता को प्रोत्साहित करता है। तो इन चारों में से 14 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, ये समझ को बढ़ाता है और भ्रम को कम करता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका 15 नंबर का क्वेश्चन, ये कह रहा है आपसे सक्रिय श्रवण क्या है। आपके ऑप्शन सक्रिय श्रवण, तो बिना ध्यान दिए ध्वनि को सुनना या सुनते समय प्रतिक्रिया करने के लिए तैयार होना या वक्ता का पूरा ध्यान से सुनना और संदेश को समझ करके प्रतिक्रिया देना, या फिर डी ऑप्शन है आपका वक्ता के संदेश को नजरअंदाज करना। तो इन चारों में आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, वक्ता का पूरा संदेश देना, ध्यान दे करके सुनना और संदेश को समझना और उसके बाद प्रतिक्रिया देना। अगला क्वेश्चन है आपके पास 16 नंबर का क्वेश्चन। ये 16 नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है? 16 नंबर का क्वेश्चन कह रहा है आपसे कि संचार में अस्पष्टता क्यों महत्वपूर्ण है। आपके ऑप्शन से ये भ्रम और गलतफहमी को बढ़ावा देता है, या ये संदेशों में जटिलता को प्रोत्साहित करता है, ये समझ को सीमित करता है, या यह सुनिश्चित करने में मदद करता है कि संदेश प्राप्तकर्ता को बिना किसी अस्पष्टता के समझ में आ गई है। तो इन चारों में आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका 17 नंबर का क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सी लिखित संचार की बाधा है? अस्पष्टता और संक्षिप्तता, व्याकरण और वर्तनी की त्रुटियां, सक्रिय श्रवण या फिर गैर मौखिक संकेत। तो इन चारों में से 17 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, व्याकरण और वर्तनी की त्रुटियां। अगला क्वेश्चन है आपके पास 18 नंबर क्वेश्चन के लिए राइट आंसर क्या, ऑप्शन क्या हो जाएगा? मौखिक संचार का उदाहरण क्या है? एक पाठ्य संदेश भेजना, एक पत्र लिखना, सांकेतिक भाषा का प्रयोग करना या किसी के आमने सामने बात करना। तो इन चारों में से आपका राइट आंसर हो जाएगा 18 नंबर क्वेश्चन। 18 नंबर का ऑप्शन नंबर डी आपका कह रहा है किसी के आमने सामने बात करना, किसी से आमने सामने बात करने को मौखिक संचार का उदाहरण कहा जा सकता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास 19 नंबर का क्वेश्चन। ये कह रहा है आपसे कि बिस्तर पर जाने से पहले मेकअप हटाना क्यों ज़रूरी है। आपके ऑप्शन है सुबह का समय बचाने के लिए, या त्वचा को सांस लेने देने के लिए और रोम छिद्रों को बंद होने से बचाने के लिए, या मेकअप को रात भर ताज़ा बनाए रखने के लिए, या अगले दिन मेकअप लगाने से बचने के लिए। तो इन चारों में राइट आंसर क्या हो जाएगा? लड़कियां बताओ, तुम क्यों मेकअप को हटाती हो या हटाना तुम्हारे लिए ज़रूरी है या नहीं हटाते हो? सुबह का समय बच जाए इसलिए मेकअप कभी-कभी नहीं हटाते हो कि चलो सुबह मेकअप नहीं लगाना पड़ेगा, या फिर त्वचा को सांस लेने के लिए देते हो, या फिर मेकअप को रात भर ताज़ा बनाए रखने के लिए कि यार लगा लें, या अगले दिन मेकअप लगाने से बचने के लिए आप मेकअप लगा के सोना पसंद करोगे। तो राइट आंसर हो जाएगा 19 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका ऑप्शन नंबर बी।
अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास 20 नंबर का क्वेश्चन। ये कह रहा है आपसे निम्नलिखित में से कौन सा कारक व्यक्तित्व का निर्धारण करता है? आपका लिंग, आपकी आंखों का रंग, आपका रक्त प्रकार या फिर पारिवारिक पालन पोषण और अनुवांशिकी। तो इन चारों में राइट आंसर हो जाएगा 20 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका ऑप्शन नंबर डी, पारिवारिक पालन पोषण और आपकी अनुवांशिकी। अगला क्वेश्चन है आपका 21 नंबर का क्वेश्चन। ये क्या कह रहा है 21 नंबर का क्वेश्चन कि बायोडाटा का उद्देश्य क्या है? व्यक्तिगत शौक और रुचियों की सूची बनाना या किसी विशिष्ट नौकरी या कैरियर के अवसर के लिए प्रासंगिक कौशल योग्यता का और अनुभव को प्रदर्शित करना या अप्रासंगिक जानकारी शामिल करना या फॉर्मेटिंग और संरचना को अनदेखा करना। तो इन चारों में से 21 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। अगला क्वेश्चन है आपका 22 नंबर का क्वेश्चन। 22 नंबर का क्वेश्चन कह रहा है आपसे समूह चर्चा आगे बढ़नी चाहिए बेईमानी से, सत्य के साथ, व्यक्तिगत गौरव के साथ या तर्क सहित। तो इन चारों में से आपका राइट आंसर हो जाएगा 22 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका ऑप्शन नंबर बी सत्य के साथ। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास 23 नंबर का क्वेश्चन। ये कह रहा है आपसे कि समूह चर्चा में इनमें से किससे बचना चाहिए? तेजी से बोलना, प्रश्न पूछना, बोलने वाले तथ्य को अस्पष्टता देना या फिर जो है अस्पष्टता के साथ बोलना, किससे बचना चाहिए? तो इन चारों में आपका जो राइट आंसर हो जाएगा 23 नंबर क्वेश्चन के लिए वो हो जाएगा आपका तेजी से बोलने से बचना चाहिए। ओके, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास 24 नंबर का क्वेश्चन। 24 नंबर का क्वेश्चन कह रहा है आपसे कि समूह चर्चा में हमें होना चाहिए, क्या होना चाहिए, किस तरह से होना चाहिए? तो व्यक्ति परख होना चाहिए, हाबी होना चाहिए, मुखर होना चाहिए या अज्ञानी होना चाहिए। तो इन चारों में आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ना, वो राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो राइट आंसर हो जाएगा 24 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका ऑप्शन नंबर ए व्यक्तिपरक होना चाहिए। कैसा? व्यक्तिपरक। तो राइट आंसर हो जाएगा व्यक्तिपरक। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास 25 नंबर का क्वेश्चन। ये कह रहा है आपसे 25 नंबर का क्वेश्चन कि साक्षात्कार कौशल के संदर्भ में मिररिंग में क्या शामिल होता है? साक्षात्कारकर्ता की चिंताओं को नज़रअंदाज करना, तत्काल सलाह और समाधान प्रदान करना या साक्षात्कारकर्ता के शब्दों को हूबहू दोहराना या साक्षात्कारकर्ता को बार-बार बीच में रोकना। तो इन चारों में से 25 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका option number B. Option number B correct होगा 25 नंबर क्वेश्चन। 6 नंबर क्वेश्चन का ये कह रहा है आपसे कि which of these factors do not enhance listening skills. इनमें से कौन से कारक सुनने की जो कौशल है, कला है, उसको नहीं बढ़ाते हैं? नकलीपन, अस्पष्ट धारणा, ध्यान, अस्पष्टवादिता। तो इन चारों में राइट आंसर क्या हो जाएगा 26 नंबर क्वेश्चन के लिए? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, नकलीपन आपका। अगले क्वेश्चन है आपका 27 नंबर का क्वेश्चन। 27 नंबर का क्वेश्चन कह रहा है आपसे कि उस स्थान का चयन कीजिए जहां कौशल प्रोफाइल के नाम और पते का उल्लेख किया जाता है। निचला बायां किनारा, शीर्ष दायां किनारा, नीचे का दायां किनारा या ऊपरी बायां किनारा। तो इन चारों में से राइट आंसर हो जाएगा 27 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका ऑप्शन नंबर डी, ऊपरी बायां किनारा।
तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास 28 नंबर का क्वेश्चन। ये कह रहा है आपसे कि सीवी की शुरुआत के आवेदक का सारांश किस रूप में प्रस्ताव किया जाता है? प्रस्तावना, उद्देश्यों का विवरण, सार या सिफारिशी पत्र। तो इन चारों में से 28 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, सार। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास 29 नंबर का क्वेश्चन कि बायोडाटा में किसका उल्लेख होता है? पता, आयु, राष्ट्रीयता या सभी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, सभी का उल्लेख किया जाता है, 29 का डी। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास 30 नंबर का क्वेश्चन। 30 नंबर का क्वेश्चन कह रहा है आपसे कि किसी निर्दिष्ट विषय पर दूसरों से बातचीत करने की कला होती है, या फिर दूसरों को नियंत्रित करने की, या दूसरों से बहस करने की, या दूसरों का नेतृत्व करने की। तो इन चारों में राइट आंसर हो जाएगा 30 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका ऑप्शन नंबर ए, किसी निर्दिष्ट विषय पर दूसरों से बातचीत करने की। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास कि निम्नलिखित में से कौन सा बायोडाटा को प्रकट नहीं करता है? संदर्भ, पता, नाम या कैरियर लक्ष्य। तो इन चारों में से राइट आंसर हो जाएगा 31 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका ऑप्शन नंबर डी, कैरियर लक्ष्य। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास 32 नंबर का क्वेश्चन कि समूह चर्चा में प्रारंभिक उद्देश्य क्या होता है? उपसमूह बनाना, अपनी श्रेष्ठता सिद्ध करना, समूह के स्व नियुक्त नेता के रूप में काम करना या समूह का ध्यान आकर्षित करना। तो राइट आंसर हो जाएगा 32 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका ऑप्शन नंबर डी, समूह का ध्यान आकर्षित करना। अगला क्वेश्चन है आपके पास 33 नंबर का क्वेश्चन। 33 नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे कि बायोडेटा और आवेदन पत्र दोनों में से कौन सा कितना कार्य करता है? आपके ऑप्शन हैं अतिव्यापी कार्य, दो समान कार्य, दो अलग-अलग कार्य या वही कार्य। तो इन चारों में से राइट आंसर हो जाएगा 33 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका ऑप्शन नंबर सी कि ये दोनों अलग-अलग चीज है, अलग-अलग काम करते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास 34 नंबर का क्वेश्चन। ये कह रहा है आपसे कि उम्मीदवार के किस चीज का मूल्यांकन करने के लिए छेड़ने और तनाव वाले प्रश्न पूछे जाते हैं। आपके ऑप्शंस हैं बुद्धि लब्धि, संभालने की क्षमता, तकनीकी कौशल या तनाव का स्तर। तो इन चारों में से 34 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर जो है ए, बुद्धि लब्धि, कि आपकी बुद्धि के किस लेवल पे है कि आपको अगर छेड़ा जाए, तनाव में डाला जाए तो आपकी बुद्धि किस तरह से काम कर पाएगी। तो आपका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा 34 नंबर क्वेश्चन के लिए। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास 35 नंबर का क्वेश्चन कि जो ये करिकुलम शब्द है, 35 नंबर का क्वेश्चन ये रहा आपके सामने कि करिकुलम, अ, जो, अ, वाइटन है, वाइटेक है, ये किस भाषा का शब्द है? फ्रेंच, जर्मन, लैटिन, अंग्रेजी। तो इन चारों में राइट आंसर जो हो जाएगा 35 नंबर क्वेश्चन के लिए वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, लैटिन भाषा का शब्द है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है मानव मस्तिष्क के बाएं भाग से क्या नियंत्रित होता है? कल्पना, रचनात्मकता, भावता, भावनात्मकता, तर्क और तार्किकता। तो इन चारों में से राइट आंसर हो जाएगा 36 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका ऑप्शन नंबर डी। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास 37 नंबर का क्वेश्चन। ये कह रहा है आपसे कि आवेदन पत्र क्या है? एक प्रस्तावना है, आपके कार्य के उद्देश्य का विवरण है, आपकी योग्यताओं और अनुभवों का सारांश है, या आपकी मुख्य शक्तियां और नौकरी के लिए उपयुक्तता का विवरण है। तो इन चारों में से राइट आंसर हो जाएगा 37 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका ऑप्शन नंबर डी। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास 38 नंबर का क्वेश्चन। ये कह रहा है आपसे कि किसी छा-, साक्षात्कार में जब कोई आ, उत्तर नहीं पता हो तो आपको क्या करना चाहिए? स्वीकार कीजिए कि आपको उत्तर नहीं जानते हैं, या चुप रहना चाहिए, धोखा देना चाहिए, अनुमान लगाते रहना चाहिए। तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर ए, स्वीकार कीजिए कि आपको उत्तर नहीं पता है, आप नहीं जानते हो। अगला क्वेश्चन है आपके पास 39 नंबर का क्वेश्चन। ये कह रहा है आपसे कि किसी नौकरी की रिक्त के लिए आवेदन करने का आदर्श तरीका एक बायोडाटा जमा करना है जो व्यक्तिगत जानकारी से भरपूर हो, या उससे विशिष्ट कार्य के लिए विशेष रूप से लिखा गया हो, या स्वयं की सिफारिशें हो, या किसी भी कार्य के लिए उपयुक्तता हो। तो इन चारों में राइट आंसर हो जाएगा 39 नंबर का क्वेश्चन। ये कह, अ, इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी कि उस विशेष कार्य के लिए आप में क्या शैली है, क्या चीज़ है, उसको विशेष रूप से लिखवाना। अगला क्वेश्चन है आपके पास 40 नंबर का क्वेश्चन। ये कह रहा है आपसे कि साक्षात्कार कौशल के संदर्भ में सक्रिय श्रवण का प्राथमिक उद्देश्य है। आपके ऑप्शंस हैं बातचीत, अ, पर हावी होना, प्रमुख प्रश्न पूछना, तत्काल सलाह और समाधान प्रदान करना, या वक्ता को उचित रूप से समझना और व्याख्या करना और जवाब देना। तो इन चारों में राइट आंसर हो जाएगा 40 नंबर क्वेश्चन के लिए, तो वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, वक्ता को उचित रूप से समझना और व्याख्या करना और उसका जवाब देना। अगला क्वेश्चन है आपके पास 41 नंबर का क्वेश्चन। ये कह रहा है आपसे कि साक्षात्कार कौशल के संदर्भ में गैर मौखिक संचार में क्या-क्या शामिल हैं। आपके ऑप्शंस हैं चेहरे का भाव, हाव भाव और शारीरिक भाषा के माध्यम से संचार प्रदान करना, या शब्दों और भाषा के माध्यम से संदेश प्रेषित करना, या साक्षात के दौरान केवल लिखित संच-, अ, संचार करना, या साक्षात्कार के साथ व्यक्तिगत अनुभव साझा करना। तो इन चारों में से राइट आंसर हो जाएगा 41 नंबर क्वेश्चन के लिए, वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास 42 नंबर का क्वेश्चन। ये कह रहा है आपसे कि प्रभावी साक्षात्कार कौशल के संदर्भ में आत्म जागरूकता का क्या अर्थ है। आपके ऑप्शंस हैं अपने विचारों, भावनाओं, पूर्वाग्रहों के प्रति सचेत रहना, या साक्षात के दौरान किसी के विचार और भावनाओं को नज़रअंदाज करना, या व्यक्तिगत अनुभवों के साथ बातचीत पर हावी होना, या साक्षात्कारदाता की भावनाओं की उपेक्षा करना। तो इन चारों में से 42 नंबर क्वेश्चन के लिए जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, अपने विचारों, भावनाओं और पूर्व-, पूर्वाग्रहों के प्रति सचेत रहना। अगला क्वेश्चन है आपके पास 43 नंबर का क्वेश्चन। ये कह रहा है आपसे, अ, one second, we are going to back to 41 number का क्वेश्चन। क्या कह रहा है 41 नंबर का क्वेश्चन?
ये कह रहा है आपसे कि साक्षात्कार 41 तो हमने कंप्लीट कर लिया एंड 42 भी हमने कंप्लीट कर लिया। अब बात करते हैं 43 नंबर का क्वेश्चन। 43 नंबर का क्वेश्चन कह रहा है साक्षात्कार के दौरान चिंतनशील प्रश्नोत्तरी का उपयोग करने का उद्देश्य। आपके ऑप्शंस हैं साक्षात्कारदाता को भ्रमित करना, साक्षात्कारदाता को उनके विचारों और भावनाओं को अधिक जानने के में मदद करना, या साक्षात्कारदाता को बिना किसी सोच विचार के अपनी भावनाओं को व्यक्त करने के लिए प्रोत्साहित करना, या फिर साक्षात्कारदाता को चुप रह, रहने और अपने विचारों पर विचारों के लिए प्रोत्साहित करना। तो इन चारों में से 43 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका option number B. Option number B आपका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है आपके पास 44 नंबर का क्वेश्चन। 44 नंबर का क्वेश्चन कह रहा है आपसे कि साक्षात्कार कौशल के संदर्भ में सहानुभूति में क्या शामिल है। आपके ऑप्शन है साक्षात्कारदाता की भावनाओं पर विचार किए बिना अपनी राय व्यक्त करना, साक्षात्कारदाता की भावनाओं को नजरअंदाज करना, साक्षात्कार की भावनाओं और दृष्टि को समझना और साझा करना, या साक्षात्कारदाता को बार बार बीच में रोकना टोकना। तो इन चारों में आपका राइट आंसर हो जाएगा 44 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका ऑप्शन नंबर सी, आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास 45 नंबर का क्वेश्चन। ये कह रहा है आपसे कि एक साक्षात्कार में पुष्टि का क्या महत्व है। आपके ऑप्शन हैं साक्षात्कारकर्ता के विचारों और भावनाओं को स्वीकार करना और मान्यता देना, साक्षात्कारकर्ता की राय से असहमति व्यक्त करना, साक्षात्कारकर्ता की भावनाओं और मान्यताओं और विचारों को चुनौती देना, या बात में उलझान उलझने से बचना। तो इन चारों में से 45 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास 46 नंबर का क्वेश्चन। ये कह रहा है आपसे कि साक्षात्कार कौशल में उचित स्वर और भाषा का मूलभूत पहलू क्या है। आपके ऑप्शंस हैं साक्षात्कार कर्ता के संदर्भ, संस्कृति और व्यक्तिगत प्राथमिकताओं के अनुरूप भाषा और लहजे को अपनाना। बी ऑप्शन है आपका औपचारिक भाषा और लहजे का सख्ती से पालन करना। सी ऑप्शन है आपके पास कि साक्षात्कारकर्ता को प्रभावित करने के लिए जटिल और तकनीकी शब्दजाला का उपयोग करना, या डी ऑप्शन है साक्षात्कारकर्ता की भाषा और लहजे को नज़रअंदाज करना। तो इन चारों में से आपका जो राइट आंसर हो जाएगा आपके 46 नंबर क्वेश्चन के लिए, तो 46 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका राइट आंसर क्या होगा, तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास 47 नंबर का क्वेश्चन। ये कह रहा है आपसे कि निम्नलिखित दस्तावेजों में से सबसे सुविस्तृत कौन सा है। आपके ऑप्शन हैं सीवी, करिकुलम विटाए या फिर रेज्यूमे, बायोडाटा या इनमें से कोई नहीं। तो इन चारों में जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ना, तो इन चारों में आपका राइट आंसर हो जाएगा 47 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका ऑप्शन नंबर सी बायोडाटा।
अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास 48 नंबर का क्वेश्चन कि बायोडाटा में सामान्यतः कुल कितने संपर्कों के संदर्भ या रेफरी के नाम दिए जाते हैं? एक, दो, चार, पाँच, कितने? तो इन चारों में आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ना 48 नंबर क्वेश्चन के लिए, वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी दो। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास 49 नंबर का क्वेश्चन, ये कह रहा है आपसे कि निम्नलिखित में से कौन सा जॉब के लिए आप इच्छुक हैं उसकी प्रकृति के अनुसार विशिष्ट रूप से सुसंगत बनाया जाता है क्या? सीवी, बायोडाटा, रेज्यूमे या जीवन वृत्त। तो इन चारों में आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका 49 नंबर क्वेश्चन के लिए, वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। इस हिसाब से आपकी सीवी बनाई जाती है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास 50 नंबर का क्वेश्चन, ये कह रहा है आपसे कि निम्नलिखित में से कौन सा आ, क्या एक रिज्यूमे का हिस्सा नहीं होना चाहिए? धार्मिक संबद्धता, रोजगार का इतिहास, संपर्क जानकारी या शिक्षा। तो इन चारों में से 50 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, धार्मिक संबंध। ये कह रहा है आपसे कि जब आ, जो है आपने अपने दो भाषाओं के ज्ञान रूपी कौशल को रिज्यूमे के किस अनुभाग में शामिल करेंगे? संपर्क में, शिक्षा में, रोजगार के इतिहास में या अतिरिक्त जानकारी में। तो इन चारों में आपका जो राइट आंसर हो जाएगा 51 नंबर क्वेश्चन के लिए वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, अतिरिक्त जानकारी। अगला क्वेश्चन है आपके पास 52 नंबर का क्वेश्चन, ये कह रहा है आपसे कि रेज्यूमे शब्द किस भाषा से बना हुआ है? फ्रांसीसी, जर्मन, अंग्रेजी, हिंदी। तो इन चारों में राइट आंसर हो जाएगा 52 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका ऑप्शन नंबर वन फ्रांसीसी। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास 53 नंबर का क्वेश्चन, ये कह रहा है आपसे कि बायोडाटा शब्द किस भाषा का शब्द है? हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, भोजपुरी। तो राइट आंसर हो जाएगा इन चारों में आपका ऑप्शन नंबर डी, अंग्रेजी भाषा का शब्द है जो है बायोडाटा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है 54 नंबर का क्वेश्चन, करिकुलम विटाए भाषा से उत्पन्न शब्द है, कौन से भाषा से? लातीनी यानी कि लैटिन भाषा, अंग्रेजी भाषा, रूसी भाषा, संस्कृत भाषा। तो इन चारों में 54 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, लैटिन भाषा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है फिफ्टी फाइव नंबर का क्वेश्चन कि साक्षात्कार में खुले छोर वाले प्रश्नों की क्या भूमिका है? साक्षात्कार देने वाले को हतोत्साहित करना, या फिर साक्षात्कार देने वाले की उपेक्षा करना, या साक्षात्कार देने वाले से विस्तृत एवं अभिव्यक्तिपूर्ण प्रतिक्रिया को प्रोत्साहित करना, या इनमें से कोई नहीं। तो इन चारों में से 55 का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, साक्षात्कार देने वाले वाले से विस्तृत एवं अभिव्यक्तिपूर्ण प्रक्रिया को प्रोत्साहित करना। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका 56 नंबर का क्वेश्चन, ये क्या कह रहा है आपसे? तो आपके सामने ये रहा 56 नंबर का क्वेश्चन कि इनमें से कौन सा अपने आप को सोशल मीडिया के रूप में चिन्हित नहीं करता है? फेसबुक, ट्विटर, लिंक्डइन, विकीपीडिया। तो इन चारों में से जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, विकीपीडिया जो है अपने आप को सोशल मीडिया नहीं कहता, बाकी तीनों सोशल मीडिया है। अगला क्वेश्चन है 57 नंबर का क्वेश्चन, ये कह रहा है आपसे अधोलिखित वक्तव्यों पर विचार कीजिए। इस पर सबसे पहला अधो वक्तव्य है कि सोशल मीडिया पर उस समय किसी को उत्तर देना जब आप गुस्से में हो एक अच्छी चीज़ नहीं है। बिल्कुल सही बात है यार। दूसरी चीज़ है आपका कि किसी दूसरे व्यक्ति की तस्वीर को अपनी प्रोफाइल पिक्चर के रूप में इस्तेमाल करना ठीक, ठीक है नहीं।
किसी का दूसरे की करना ठीक नहीं है। तो मतलब एक तरीके से ये भी गलत है। तो आ, केवल एक सही है, केवल दो सही है, दोनों सही है या दोनों गलत है। तो दोनों ही चीज़ें गलत हैं, ना ही दूसरे की प्रोफाइल पिक्चर लगानी चाहिए, ना ही गुस्से में आ, देना आ, किसी को जवाब देना चाहिए। अगला क्वेश्चन है आपका 58 नंबर का क्वेश्चन कि एक समूह चर्चा में निम्नलिखित में से कौन सा गुण महत्वपूर्ण है? भावक भावात्मक जो आपकी भावात्मक स्थिरता है वो, या बैर भाव, अज्ञानता, आक्रामकता। तो इन चारों में राइट आंसर हो जाएगा 58 नंबर क्वेश्चन के लिए, वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर एक, भावात्मक स्थिरता। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास 59 नंबर का क्वेश्चन, ये कह रहा है आपसे कि अधोलिखित वक्तव्यों पर विचार कीजिए। पहला वक्तव्य है कि एक समूह चर्चा के दौरान आक्रामक हो जाना एक अच्छी आदत है। बिल्कुल गलत, ये अच्छी आदत नहीं है आक्रामक हो जाना। दूसरा है आपका एक समूह चर्चा में शांत और तार्किक बने रहना चाहिए। इट इज़ राइट. तो इसमें क्या है कि केवल दो सही है, आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा कि केवल दो सही है। अगला क्वेश्चन है आपका साठ नंबर का क्वेश्चन, ये कह रहा है आपसे कि मृदु कौशल क्या है? समालोचनात्मक चिंतन, समस्या समाधान, टीम वर्क या इनमें से सभी। तो इन चारों में राइट आंसर हो जाएगा ना सिक्सटी नंबर क्वेश्चन के लिए, वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त सभी। अगला क्वेश्चन है आपके पास 61 नंबर का क्वेश्चन, ये कह रहा है आपसे कि आपके रेज्यूमे के व्यक्तिगत जानकारी अनुभाग में आपके बारे में जानकारियां होती है, नाम और संपर्क की, आपके हॉबी की, आपकी आय और बचत की, या इनमें से कोई नहीं। तो इन चारों में राइट आंसर हो जाएगा 61 नंबर क्वेश्चन के लिए आपको ऑप्शन नंबर फर्स्ट, नाम और संपर्क की। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। 62 नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है कि रेज्यूमे के संदर्भ में कौन सा वाक्य सही है। सबसे पहला है कि कार्य अनुभव की जानकारी समयबद्धता अनुक्रम में सबसे हालिया सबसे पहले ऊपर के क्रम में दी जाती है। तो ये आपका पहला स्टेटमेंट है 62 नंबर क्वेश्चन के लिए। ओके, दूसरा है कि सारांश कथन में सामान्यतः यह जानकारी होती है कि उक्त जॉब के लिए कैसे उपयुक्त है। रिज्यूमे में मृदु कौशल शामिल होते हैं। तो इनमें से कौन सा वाक्यांश सही है? क्या केवल एक सही है या एक और तीन दोनों सही है या सभी सही है या इनमें से कोई नहीं? तो इन चारों में जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ना 62 नंबर क्वेश्चन के लिए, वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, केवल एक सही है। अगला क्वेश्चन है आपके पास, अधोलिखित वाक्य यहाँ पे भी दिया हुआ है कि सोशल मीडिया प्रोफेशनल लोगों के लिए निरर्थक है। बिल्कुल नहीं निरर्थक है, गलत बात है। लिंक्डइन प्रोफाइल केवल प्रोफेशनल रख सकते हैं, ये भी गलत बात है। विद्यार्थियों को लिंक्डइन प्रोफाइल नहीं रखनी चाहिए, ये भी गलत बात है। यानी कि तीनों ही अपने आप में गलत है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी कि सभी गलत है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है 64 नंबर का क्वेश्चन। यहाँ भी कुछ क्वेश्चन लिखा हुआ, वाक्य लिखा हुआ है कि मृदु कौशल आम कौशल होता है। जो मृदु कौशल है वो आम कौशल होता है, हाँ जी। मतलब और दूसरा है कि कठोर कौशल केवल किन्हीं विशिष्ट जॉब्स के लिए निर्धारित होता है, हाँ जी। तो इसमें जो आपका सही होगा ना वो हो जाएगा 64 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका ऑप्शन नंबर सी दोनों सही है, ए और दो, बी दोनों सही है।
अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है 65 नंबर का क्वेश्चन, ये कह रहा है आपसे कि एक साक्षात्कार के दौरान मौन का क्या मतलब होता है? उपेक्षा करना, अरुचि करना, साक्षात्कार देने वाले को अपने विचार एकत्रित करने के लिए दिया जाने वाला अवसर, या इनमें से कोई नहीं। तो इन चारों में राइट आंसर हो जाएगा 65 नंबर क्वेश्चन के लिए, वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, साक्षात्कार देने वाले को अपने विचार के लिए टाइम दिया जाना। अगला क्वेश्चन है आपके पास 66 नंबर का क्वेश्चन कि एक साक्षात्कार के दौरान व्यक्ति को सवाल ध्यानपूर्वक सुनने चाहिए, बिल्कुल ध्यानपूर्वक सुनना चाहिए। साक्षात्कार लेने वाले को बार-बार रोकना चाहिए, नहीं, बिल्कुल नहीं रोकना चाहिए। साक्षात्कार लेने वाले की भाव भंगिता की उपेक्षा करनी चाहिए, बिल्कुल भी नहीं। यानी कि केवल एक सही है, तो आपका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा कि केवल एक सही है। अगला क्वेश्चन है 67 नंबर का क्वेश्चन, ये कह रहा है आपसे कि साक्षात्कार के दौरान पैराफ्रेजिंग क्या होती है? साक्षात्कार देने वाले के विचारों और भावनाओं को संक्षेपित करना, निजी अनुभव साझा करना, उकसाने की कोशिश कर के लिए सवाल पूछना या उपेक्षा करना। तो राइट आंसर हो जाएगा 67 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका ऑप्शन नंबर ए कि साक्षात्कार जो व्यक्ति देने बैठा है उसके विचारों और भावों को संक्षेप में बता दिया जाए कि हाँ भाई यही कहना चाहते हो तुम, उसी को कहते हैं पैराफ्रेजिंग। अगला क्वेश्चन है 68 नंबर का क्वेश्चन कि इंटरव्यू में गैर मौखिक संप्रेषण क्या होता है? आपके ऑप्शन केवल लिखित संप्रेषण या फिर शब्द और भाषाई तत्व या चेहरे के हाव भाव भंगिमाएं और शारीरिक भाषा या निजी अनुभव साझा करना। तो गैर मौखिक होता है कि चेहरे के हाव भाव जो शारीरिक भाषा है वो मुख से जो ना बोली जाए। अगला क्वेश्चन है 69 नंबर का क्वेश्चन, ये कह रहा है आपसे कि लिंक्डइन व्यवहार के बारे में अधोलिखित वक्तव्य पर विचार कीजिए। पहला वक्तव्य क्या है इसमें ये देखिए, हमेशा अपने और अपनी कंपनी के बारे में ही बातें करना। दूसरा है कि हर उससे जुड़ जाना जो आपको ऐसा अनुरोध करे। अपनी प्रोफाइल पिक्चर के रूप में जानवरों, फूलों या किसी अन्य व्यक्ति की तस्वीर लगाना। तो इनमें से आपका राइट कौन सा हो जाएगा? केवल एक सही होगा या एक दो तीन तीन और सही है या केवल तीन सही है या सभी गलत है? तो इन चारों में आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ना, आ, वो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? कौन से नंबर का ये क्वेश्चन है आपका? Sixty eight number, sixty nine number का क्वेश्चन, सॉरी सिक्सटी नाइन नहीं है ये, आ, ये थोड़ा सा आ, समझने की कोशिश कीजिए। हाँ जी, ये सिक्सटी नाइन नंबर का क्वेश्चन है। तो सिक्सटी नाइन में आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ना वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी कि ये सारी चीज़ें ही गलत हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास सेवेंटी नंबर का क्वेश्चन, ये कह रहा है आपसे कि एक अच्छे रेज्यूमे को प्राथमिकता देनी चाहिए। मतलब एक अच्छा रेज्यूमे अगर है तो उसको प्राथमिक उद्देश्य क्या होता है? लोगों को इम्प्रेस करना, अपनी सफलता की कहानियों को दस्तावेज करना, या लोगों को चालाकी हेरफेर करके प्रभावित करना, या साक्षात्कार में सफल होना। तो राइट आंसर हो जाएगा कि मतलब क्या होता है कि अपना इंटरव्यू क्लियर कर लो भाई, बस उतना ही होता है। अगला क्वेश्चन है आपके पास सेवेंटी वन नंबर का क्वेश्चन कि एक अच्छे संप्रेषण में क्या बाधक है? भावभंगिता, अनभिप्रेत संकेत यानी कि शोर, एनकोडिंग, डिकोडिंग। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, शोर। अगला क्वेश्चन है आपके पास 72 नंबर का क्वेश्चन, ये कह रहा है आपसे कि शब्दों के बिना संचार का मतलब जो शब्दों के बिना संचार हो उसको क्या कहते हैं? वस्तु संचार, मौखिक संचार, लिखित या गैर मौखिक। तो इसको कहते हैं मौखिक संचार, जिसमें जो है शब्दों के बिना संचार किया जाए। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका सेवेंटी जो है थ्री नंबर का क्वेश्चन, सॉरी ये थोड़ा सा डिफरेंट हो गया। सेवेंटी टू नंबर क्वेश्चन के लिए आपका राइट हो जाएगा गैर मौखिक, यानी कि जिसमें शब्दों का प्रयोग ही नहीं किया जा रहा है वो गैर मौखिक होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास सेवेंटी थ्री नंबर का क्वेश्चन, ये कह रहा है आपसे कि संदेश प्रेषित करने वाले व्यक्ति को कहा जाता है चैनल, प्रेषक, संदेश ग्रहण करने वाला या प्रतिक्रिया। तो इन चारों में राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, प्रेषक कहा जाता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सेवेंटी फोर नंबर का क्वेश्चन ये कह रहा है आपसे उद्देश्य का लक्ष्य संगठन के सामान्य हितों के, के लिए लोगों का एक साथ मिलकर के काम करने के लिए प्रेरित करना है। किस उद्देश्य का लक्ष्य है? संचार का, रूपांतरण का, संयोजन का, संबंध का। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका 74 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा, संचार। अगला क्वेश्चन है आपके पास 75 नंबर का क्वेश्चन, ये क्या कह रहा है 75 नंबर का क्वेश्चन, ये देखिए आपके सामने रहा कि एक प्रेषक को जो है प्राप्तकर्ता से जोड़ता है कौन? आपके ऑप्शन है चैनल, शोर, संचार या प्रतिक्रिया। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, संचार। है आपसे कि आ, जो है पिच, तीव्रता, अवधि, स्तर शैली और गति को जो है संदर्भित करता है कौन? स्पर्श, जो है आपका प्रोसोडी यानी कि जिसको छंद स्राव कहते हैं, या फिर गेस्चर इशारे, या फिर हैप्टिक्स। तो इन चारों में राइट आंसर हो जाएगा 76 नंबर क्वेश्चन के लिए, वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, छंद जो है छंद स्राव। अगला क्वेश्चन है 77 नंबर का क्वेश्चन, ये कह रहा है आपसे कि पढ़ना आदर्श और समझने में मदद करता है। क्या पढ़ना? आपके ऑप्शन से व्यापक, ऊंचा, गहन, चुपचाप। तो इन चारों में आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इन चारों में आपका राइट आंसर हो जाएगा 77 नंबर क्वेश्चन के लिए, ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर जो है बी, 77 का आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पढ़ने में एस क्यू थ्री आर में दूसरा चरण क्या है? पढ़ने में एस क्यू थ्री आर में दूसरा चरण क्या है? सर्वे, सवाल, पढ़ना, समीक्षा। तो इन चारों में आपका जो राइट आंसर हो जाएगा 78 नंबर क्वेश्चन के लिए, वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, सवाल। अगला क्वेश्चन है 79 नंबर का क्वेश्चन, वो कह रहा है आपसे कि किसी संगठन के सदस्यों के बीच आपस में होने वाला संचार को क्या कहते हैं? बाहरी, औपचारिक, अनौपचारिक या आंतरिक। तो जब किसी संगठन में आप हैं तो उसको औपचारिक कहते हैं, औपचारिक संचार जो भी होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास 80 नंबर का क्वेश्चन, ये कह रहा है आपसे कि प्रत्येक वाक्य के दो आवश्यक भाग होते हैं, वो भाग कौन कौन से हैं? एक क्या है और एक क्या है, उपवाक्य और विधेय हैं, या फिर विषय और वाक्यांश है, या विधेय और विषय है, या विषय और उपवाक्य है। तो इन चारों में आपका राइट आंसर हो जाएगा 80 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका ऑप्शन नंबर सी, ये विधेय और विषय होते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास 81 नंबर का क्वेश्चन कि मौखिक संचार और सुनिश्चित करता है। मौखिक मौखिक संचार किस चीज़ को सुनिश्चित करता है? प्रवाह और गति को, या पर्याप्त धन और तत्काल प्रक्रिया को, या त्वरित बातचीत और तत्काल प्रतिक्रिया को, या गति और ध्यान को। तो इन चारों में से 81 नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर बी, यहाँ पर ये दोनों फिल किया जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। 82 नंबर का क्वेश्चन ये कह रहा है आपसे कि एक बायोडाटा के लिए आपके और आ, आप सभी को एक दस्तावेज में समाहित करने की आवश्यकता होती है, आपके उद्देश्य और अनुभव को, या परियोजना और कौशल को, या उपलब्धि और अनुभव को, या कौशल और उद्देश्य को। तो इन चारों में से 82 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, आपके कौशल और उद्देश्य को जो है एक ही दस्तावेज में समाहित करना जरूरी होता है। अगला क्वेश्चन है 83 नंबर का क्वेश्चन कि हम किस विधि से यह जान सकते हैं कि प्राप्तकर्ता ने संदेश को समझ लिया है या प्राप्त किया है। आपका ऑप्शन संचारण, प्रतिक्रिया, संदेश या सुनना। तो इन चारों में राइट आंसर हो जाएगा ना आपका ऑप्शन नंबर बी, प्रतिक्रिया, कि वो हमारी बातें सुनने के बाद क्या रिएक्शन दे रहा है, उससे हम पता कर सकते हैं कि उसने समझा है बात को या नहीं समझा है। अगला क्वेश्चन है 84 नंबर का क्वेश्चन कि एक वाक्य क्या है। आपके ऑप्शन से विचारों का समूह है, शब्दों का समूह है, या सही ढंग से लिखने के लिए नियमों का एक सेट है, या शब्दों का एक समूह है जो व्याकरणिक रूप से सही है। तो इन चारों में से राइट आंसर हो जाएगा आपका 84 नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी, शब्दों का समूह है जो संपूर्ण विचार संप्रेषित करता है। अगला क्वेश्चन है आपके पास 84 नंबर का क्वेश्चन। 84 नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे, आइए देखते हैं। तो 84 नंबर का क्वेश्चन आपके सामने ये दिख रहा है, ये कह रहा है 84 तो हमने कर लिया है ऑलरेडी। 85 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। 85 नंबर का क्वेश्चन कह रहा है मौखिक संचार में आमतौर पर किस प्रकार के शब्द का प्रयोग नहीं किया जाता है, तकनीकी शब्द का, सरल, आसान, स्थानीय भाषा। तो मौखिक जो संचार जो है हम संचार करते हैं ना, उसमें हम ज़्यादा तकनीकी भाषा का प्रयोग नहीं करते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास सेवेंटी एटी सिक्स नंबर का क्वेश्चन कि इसमें से किसका उपयोग संचार बाधा को दूर करने के लिए किया जा सकता है, एक अनुवादक जो उपयोग करना, या एक पत्र लिख करके, या संवाद की अनुपस्थिति, या अपनी भाषा का प्रयोग करना। तो इन चारों में राइट आंसर हो जाएगा 86 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, एक ट्रांसलेटर रख लो। अगला क्वेश्चन है आपके पास 87 नंबर का क्वेश्चन, ये कह रहा है आपसे कि निम्नलिखित में से कौन सी संचार बाधा नहीं है, भाषाई बाधा, पारस्परिक बाधा, वित्तीय बाधा या संगठनात्मक बाधा। तो इन चारों में से 87 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, वित्तीय बाधा। अगले क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास 88 नंबर का क्वेश्चन कि सीधी शरीर मुद्रा क्या दर्शाती है, गर्व, व्यावसायिकता, आत्मविश्वास या विनम्रता। तो इन चारों में से 88 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा दोस्त आपका ऑप्शन नंबर सी, आत्मविश्वास। अगला क्वेश्चन है आपके पास 89 नंबर का क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा संचार चक्र तत्व नहीं है, चैनल, रिसीवर, समय या प्रेषक। तो इन चारों में राइट आंसर हो जाएगा आपका 89 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका ऑप्शन नंबर सी, समय। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास 90 नंबर का क्वेश्चन, ये कह रहा है आपका कि दुनिया की हर चीज के बारे में ज्ञान प्राप्त करने का प्राथमिक कौशल क्या है, पढ़ने का कौशल, लिखने का, सुनने का या बोलने का। तो राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर ए, पढ़ने का कौशल। अगला क्वेश्चन है आपके पास 91 नंबर का क्वेश्चन कि ए, यह एक मनोभाषाई अनुमान लगाने वाला खेल है, पढ़ना, लिखना, सीखना या सुनना। तो इन चारों में राइट आंसर हो जाएगा 91 नंबर क्वेश्चन के लिए आपको ऑप्शन नंबर मनोभाषाई अनुमान लगाने वाला खेल है, तो वो क्या है, जो है आपका लिखना। आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा 91 नंबर क्वेश्चन के लिए। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास 92 नंबर का क्वेश्चन कि किसी लिखित पाठ को समझने का अर्थ है समझ बूझ करके पढ़ना या आवश्यक जानकारी निकालना या लेखन का आशय समझना या ए और बी दोनों। तो इन चारों में से 92 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों। अगला क्वेश्चन है 93 नंबर का क्वेश्चन, पढ़ना एक क्या है? एनकोडिंग है, कोडिफिकेशन है या डिकोडिंग है या इनमें से कोई नहीं। तो इन चारों में राइट आंसर हो जाएगा 93 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका ऑप्शन नंबर सी डिकोडिंग है। अगला क्वेश्चन है 94 नंबर का क्वेश्चन। 94 नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे, ध्यान से देखिए ये क्वेश्चन क्या कह रहा है। तो 94 नंबर क्वेश्चन कह रहा है आपसे कि एक ऐसा शब्द, एक चीज़ जो है, एक शब्द और वाक्यांश है जो किसी, जो हमें यह व्यक्त करने में मदद करता है कि हम क्या कहना चाहते हैं। मुहावरा, पहला कदम, चाल, जो है व्यंग्यस्तिकता। तो इन चारों में से राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर फर्स्ट मुहावरा। अगला क्वेश्चन है 95 नंबर का क्वेश्चन, ये कह रहा है आपसे कि किसी भी श्रवण या लिखित सामग्री के संक्षिप्त रूप को क्या कहते हैं? निष्कर्ष, सटीक, सारांश या उपर्युक्त सभी। तो इन चारों में राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, सारांश कहते हैं कि जिसको आ, कोई भी चीज़ को अगर हम संक्षिप्त में करेंगे तो वो उसका अंश हो जाएगा, सार के क्या निकल करके आ रहा है उससे। 96 नंबर का क्वेश्चन कह रहा है आपसे ग्रंथ सूची में शामिल हो सकती हैं पुस्तकें, पत्रिकाएँ, ऑडियो और वीडियो या इनमें से सभी। तो राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास 97 नंबर का क्वेश्चन कि हमें और प्राप्त करने के लिए विविध कौशल की आवश्यकता होती है, ज्ञान और बुद्धि, ज्ञान और जानकारी, जानकारी और अनुभव या बी और सी दोनों। तो राइट आंसर हो जाएगा 97 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका option number C, option number C correct है, जानकारी और अनुभव प्राप्त करने के लिए तमाम सारे कौशल होने चाहिए। अगला क्वेश्चन है 98 नंबर का क्वेश्चन, वो दो कौन सी चीज़ें हैं कि श्रोता को अर्थ समझने में सहायक होते हैं? स्वर और व्यवहार, पिट और टोन, स्वर और रवैया, स्वर और तीव्रता। तो इन चारों में राइट आंसर हो जाएगा 98 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका ऑप्शन नंबर सी, स्वर और रवैया। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपके पास 99 नंबर का क्वेश्चन, ये कह रहा है आपसे कि किसका मतलब है कि बाहरी अनावश्यक विवरण शामिल नहीं किया जाना चाहिए, जबकि आ, किसी चीज़ का मतलब है कि सभी सार्थक और महत्वपूर्ण विवरण शामिल किए जा सकते हैं। सटीक और पूर्ण, व्यवस्थित और स्पष्ट, सटीक और स्पष्ट या स्पष्ट और पूर्ण। तो इन चारों में आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा 99 नंबर क्वेश्चन के लिए? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए कि सटीक का मतलब होता है कि बाहरी अनावश्यक चीज़ें शामिल नहीं की जाएगी, जबकि पूर्ण का मतलब होता है कि सभी सार्थक और महत्वपूर्ण विवरण शामिल किए जाएंगे। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हंड्रेड नंबर का क्वेश्चन कि अंग्रेजी में आपका प्रयोग किनके किनके को संबोधित करने के लिए किया जाता है? छोटे और बुजुर्गों को या बड़ों और बराबर के लोगों को, बड़ों और बुजुर्गों को या उपर्युक्त में से कोई नहीं।
तो राइट आंसर हो जाएगा हंड्रेड नंबर क्वेश्चन के लिए आपका ऑप्शन नंबर बी, बड़ों और बराबर के लोगों को भी जो है संबोधित करने के लिए हम यू आप का प्रयोग करते हैं। तो ये थे दोस्त हमारे top hundred most important questions. I hope video तुम्हें बहुत पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए जिससे कि उनकी भी हेल्प हो सके, वो भी अपने एग्जाम में अच्छे से अच्छे मार्क्स ला सकें। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा एंड नेक्स्ट आप किस टॉपिक पे वीडियोस आते हैं डेफिनेटली वो भी हमें ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Bye bye.